Good morning good morning good morning friends. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं BEd semester one. BEd semester one का जो है इकाई वन, जनसंचार माध्यम की खबर, आवाज़, जनसंचार माध्यम का विश्लेषण, जनसंचार माध्यम की टिप्पणी और जनसंचार माध्यम वाद विवाद द्वारा दर्शाए गए बचपन और कार्य का विचार। यहाँ पर हम लोग जो है जनसंचार के माध्यम के बारे में पढ़ेंगे, जनसंचार का विश्लेषण भी करेंगे, जनसंचार पर टिप्पणी भी देखेंगे और साथ में जो है जनसंचार में क्या वाद विवाद होता है उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ जो है बचपन में क्या प्रभाव पड़ने वाला है जनसंचार के माध्यम से, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर देखा जाए तो हम लोग क्या क्या कर रहे हैं, यहाँ पर देखा जाए तो हम लोग जो है यहाँ पर हम लोग देखा जाए तो क्या कर रहे हैं, देखिए सबसे पहला बात जो है कि जनसंचार के माध्यम की खबर है, है ना। तो मतलब जनसंचार के जो खबरें होती है किस प्रकार की होती है, कैसी होती है, ये हो गई, आवाज़ हो गई, जनसंचार का माध्यम का विश्लेषण हो गया, जनसंचार के टिप्पणी हो गया, जनसंचार के माध्यम वाद विवाद, वाद विवाद मतलब बहुत सारे जनसंचार में वाद विवाद उसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ में बचपन में जो है कार्य जो है उस पर भी विचार करेंगे। तो हम लोग शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हम लोग जो है कि इसमें प्रस्तावना है, उद्देश्य श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चे की परिभाषा का अर्थ है, बाल श्रम के बारे में पढ़ना है, बाल मजदूरी के बारे में पढ़ना है, श्रमजीवी के बारे में पढ़ना है, घरेलू सहायक बच्चों के अधिकार के बारे में पढ़ना है, श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों की श्रेणी के बारे में पढ़ना है, बाल मजदूरी के बारे में पढ़ना है, भारत में बाल श्रम के कानून के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बाल मजदूरी का तीन श्रेणियों में बांटा गया उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बाल मजदूरी को बढ़ने के कारण क्या है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, भारत में बाल श्रम का कानून उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बाल श्रम समाज के लिए एक अभिश्राप है इसके, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, भारत में बाल श्रम के खिलाफ राष्ट्रीय कानून और नीतियाँ जो है अंतर्राष्ट्रीय जो है राष्ट्रीय जो है सब उस राष्ट्रीय जो है उसको भी पढ़ेंगे और उसमें अंतर्राष्ट्रीय भी कुछ पढ़ेंगे। बाल मजदूरी की समस्या में शैक्षणिक संस्थाओं की भूमिकाओं के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, अशिक्षा और बाल मजदूरी के बारे में पढ़ेंगे और सारांश लास्ट में, और उसके बाद जो पूरा चैप्टर का ये सारांश है और उसके बाद चैप्टर का सारांश हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद इसका जो है शब्दावली है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले जो है कि इसके बाद यदि और बचा हुआ संदर्भ कहाँ से ये जो पढ़ाया जा रहा है, कहाँ से लिया गया, सारा सूची कहाँ से लिया गया है, सारा डिटेल कहाँ से लिया, लिया गया है, वो चीज़ हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। इसके बाद इतना पढ़ने के बाद हम लोग के कुछ सवाल आदि जो होंगे बीच में कुछ सवाल होंगे जो निबंध लिखने की तरह होता है, इसलिए यहाँ पर लिखा है निबंधात्मक प्रश्न। निबंधात्मक प्रश्न लिखा है मतलब कि निबंध की तरह ही लिखना है, इसलिए यहाँ पर लिखा है। तो उसके बारे में भी जो हम लोग को जो है कि चर्चा परिचर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं प्रस्तावना। प्रस्तावना से हम लोग स्टार्ट करते हैं। वन पॉइंट वन प्रस्तावना, 1.1 प्रस्तावना से हम लोग जो है क्या करते हैं, शुरुआत करते हैं। बाल श्रम का मतलब है ऐसे कार्य हैं देखिए, बाल श्रम का मतलब ऐसे कार्य से है जिससे कि कार्य करने वाला व्यक्ति कानून द्वारा निर्धारित आयु सीमा को छोटा होता है। मतलब क्या है, जो कानून निर्धारित किया हुआ जैसे छः से चौदह वर्ष का हम लोग जो है कि बच्चे को निःशुल्क शिक्षा देने का जो कानून बना है, उसी प्रकार ज़ीरो से लेकर जो बच्चे हैं, जो कानून के आधार पर जो बनाया गया है, उसमें यदि बच्चा जो है सोलह साल, अठारह साल जो है, अठारह साल जो है, खास करके जो है कुछ विशेष चीज़ देने के बाद सोलह साल किया गया है, जैसे कुछ कार्य नहीं किया जा सकता है और बाकी किया जा सकता है उससे है, बाकी अठारह साल में ही हम लोग जो है कि माना जाता है कि वो जो प्रौढ़ व्यवस्था की ओर बढ़ता है। तो मतलब क्या है कि जो अठारह साल से यदि एक लिमिट हम लोग देखें तो लगभग लगभग अठारह साल से कम उम्र में यदि कोई काम कर रहा है तो उसे हम लोग बाल श्रम कहेंगे। लेकिन जो कानून है उसके अनुसार से कुछ सोलह वर्ष में कुछ बच्चे जो है कार्य कर सकते हैं, कुछ कार्यों को कर सकते हैं और कुछ बच्चे जो है चौदह वर्ष की उम्र में भी कुछ कार्य कर सकते हैं। ऐसे कानून के आगे हम लोग जो है कि पढ़ेंगे। बाल श्रम का मतलब ऐसे कार्य है जिससे जिसमें की गई कार्य करने वाला व्यक्ति कानून द्वारा निर्धारित आयु सीमा को छोटा होता है। इस प्रथा को कई देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में शोषित करने वाली मानी है। मतलब ये जो कानून है, कानून व्यवस्था जो है, कानून व्यवस्था के अनुसार जो उम्र तय किया गया है कि कितने एज के बाद काम किया जा सकता है और उससे पहले यदि कोई काम करता है, कोई बच्चा काम करता है तो वो जो है कानून के दृष्टिकोण से भारत और भारत के बाहर देशों के दृष्टिकोण से, ऐसा नहीं सिर्फ भारत, भारत और भारत के बाहर के देशों से देखा जाए तो उसे जो है गैर कानूनी माना गया है, इसे जो है कि बाल श्रम माना गया है, उसे गैर कानूनी भी माना गया और उसे क्या माना गया है, बाल श्रम भी जो है माना गया है। अतीत में बाल श्रम का कई प्रकार से उपयोग किया जाता था। अतीत में जो है मतलब इतिहास में देखा जाए, पीछे हम लोग यदि देखेंगे, पीछे आज से हम लोग पचास वर्ष पहले चल जाएं या फिर ज़्यादा नहीं बीस पच्चीस वर्ष में भी हम लोग जो है कि देखते हैं तो बहुत सारे जो लोग जो है बच्चे जो है कि कार्य करते थे। पचास चल जाइएगा और ज़्यादा होता था, और पीछे चल जाना है सौ चल जाइए तो और और ज़्यादा बाल श्रम होता था, और धीरे धीरे पीछे जाएंगे तो हम लोग पता चलता है कि बाल श्रम जो है कि बहुत ज़्यादा होता था। अब हम लोग जैसे जैसे धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं तो बाल श्रम जो है कि थोड़ा सा कम दिखता है, बाल श्रम उस प्रकार से नहीं दिखता जिस प्रकार से पहले दिखता था। इस प्रथा को कई देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने शोषित करने वाली माना है। अतीत में बाल श्रम का कई प्रकार से उपयोग किया जाता था। अतीत में जो है, इतिहास में जो है कि बाल श्रम का बहुत प्रकार से उपयोग किया जाता था। जैसे जैसे देखा जाए यहाँ पर तो हम लोग बढ़ते हैं, लेकिन सार्वभौमिक स्कूल शिक्षा, सार्वभौमिक स्कूली शिक्षा के साथ औद्योगिकरण, काम करने की स्थिति में परिवर्तन तथा कामगारों श्रम अधिकार और बच्चों अधिकार की अवधारणा के चलते इसमें जन विवाद प्रवेश कर गया। बाल श्रम अभी भी कुछ देशों में आम है। अभी भी जो है कि बाल श्रम कुछ देशों में देखा जाए तो अभी भी आम है, मतलब कि आज भी जो है कि धड़ल्ले से चलता है कुछ देशों में, ऐसा नहीं कि सारे देशों में, कुछ देशों में जो है कि आज भी बाल श्रम धड़ल्ले के साथ चलता है, वहाँ पर बाल श्रम आज भी होता है।
लोक संपर्क या जनसंपर्क, लोक संपर्क या जनसंपर्क या जनसंचार से तात्पर्य उन सभी साधनों के अध्ययन एवं विश्लेषण से है जो एक साथ बहुत बड़ी जनसंख्या के साथ संचार संबंध स्थापित करने में सहायक होते हैं। मतलब यहाँ पर बताया जा रहा है लोक संपर्क या जनसंपर्क। लोक संपर्क मतलब क्या है कि हम लोग जब किसी व्यक्ति के पास संपर्क करते हैं तो जो है कि संपर्क हो गया, मतलब या तो हम लोग फ़ोन के माध्यम से संपर्क कर रहे हैं, या तो हम लोग उन के पास जाके संपर्क कर रहे हैं, या तो लिख के लेटर भेज दे रहे हैं, तो संपर्क ही हो गया, है ना। जनसंपर्क, लोक संपर्क या जनसंपर्क या जनसंचार से तात्पर्य उन सभी साधनों के अध्ययन एवं विश्लेषण से है जो एक साथ बहुत बड़ी जनसंख्या के साथ संचार संबंध स्थापित करने में सहायक होते हैं। एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा जो है कि जनसंख्या को जो कर सकता है। जैसे टीवी है, टीवी क्या है कि एक समय में बहुत सारे लोगों को जो है देखा जा सकता है। जैसे मान लीजिए अभी के समय में यूट्यूब है, फेसबुक है, ये क्या है कि एक समय में बहुत सारे लोगों के साथ देखा जा सकता है। ये जो है संचार के माध्यम है। पेपर है, न्यूज़ पेपर है, मैगजीन है, ये क्या है एक समय में जो है बहुत सारे लोगों के साथ जो है उसको देखा जा सकता है, पढ़ा जा सकता है, सुना जा सकता है। इसे इस जो है कि बड़ा क्षेत्र होता है। प्रायः इसका अर्थ सम्मिलित रूप से समाचार पत्र, समाचार पत्र मतलब न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर क्या है आपका जो है कोई भी अखबार पर पत्र है, है ना, कोई मैगजीन है। समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, पत्रिकाएँ मतलब मैगजीन, रेडियो, रेडियो मतलब पहले अब चलती थी, अब तो रेडियो देखने को नहीं मिलता है, बहुत कम ही जो है रेडियो को जो है देखने को मिलता है। दूरदर्शन, दूरदर्शन मतलब क्या हो गया, वही दूरदर्शन जो टीवी हम लोग देखते हैं उसी को दूरदर्शन कह देंगे। चलचित्र जो चलता है वो चलचित्र हो गया, लिया जाता है, जो समाचार एवं विज्ञापन दोनों प्रसार के लिए प्रयुक्त होता है। मतलब क्या है, जो न्यूज़पेपर होता है उसको भी हम लोग देखते हैं तो उसमें जो है कि समाचार के साथ साथ उसमें जो है न्यूज़ के साथ साथ जो है न्यूज़ और समाचार के साथ साथ वहाँ पर जो है कि प्रचार भी किया जाता है किसी चीज़ का। जैसे हम साबुन का प्रचार कर दिया, कोई जो है गुटखा भी प्रचार हो जाता है, अभी तो कुछ भी प्रचार हो जाता है। पत्रिकाएं में भी प्रचार होता है, रेडियो में भी प्रचार होते हैं, दूरदर्शन में भी प्रचार होता है और चलचित्र के माध्यम से भी जो प्रचार जो है किया जाता है। प्रायः इसका अर्थ सम्मिलित रूप से समाचार पत्र, पत्रिकाएं, रेडियो, दूरदर्शन, चलचित्र से लिया जाता है, जो समाचार एवं विज्ञापन दोनों के प्रसार के लिए प्रयुक्त होते हैं। जनसंचार माध्यम में संचार शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के चर धातु से हुई। देखिए संचार शब्द का जो उत्पत्ति होता है वो चर धातु के साथ जो उत्पन्न होता है, जिसका अर्थ होता है चलना, जिसका अर्थ क्या होता है संस्कृत के चर धातु से जो है संचार का जो उत्पत्ति होता है और उसका मतलब होता है, चर का मतलब क्या होता है, चर का मतलब होता है चलना, चर मतलब चलना, चर मतलब चलना। अब यह स्पष्ट है कि लोक संपर्क की दृष्टि से वर्तमान युग में समाचार पत्रों, संवाद समितियों, रेडियो, टेलीविजन, फिल्म तथा इसी प्रकार से अन्य साधनों का विशेष महत्व है। यह स्थिति केवल भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में है। लोक संपर्क की दृष्टि से वहाँ इन साधनों का खूब उपयोग किया जाता है। मतलब लोक संपर्क जो है करने के लिए या तो देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, देखिए बड़ी बड़ी रैली किया जाता है, तो बड़ी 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 जो रैलियाँ की जाता है तो उस बड़ी रैलियों का मतलब क्या, वो भी जो है कि जनसंपर्क का जो है कार्य हो रहा है, वो भी जो है क्या है, जनसंपर्क का कार्य हो रहा है। बड़े जो है अखबार पेपर होते हैं, न्यूज़ पेपर होते हैं, वो भी क्या करते हैं, अपना न्यूज़ जो है पब्लिकेशन करते हैं, निकालने के बाद उसे प्रिंट आउट करने के बाद जो है कि पूरा जो है कि बेचा करते हैं, मतलब बिकता है दूर दूर तक, तो वो भी जो है कि जनसंचार का एक काम कर रहा है। इसके साथ साथ टीवी में देखिए, टीवी में जो प्रचार आ रहे हैं, टीवी में न्यूज आ रहे हैं, ये सारे क्या है, जनसंचार का ही एक माध्यम है और इसका जो है प्रयोग जो है हर जगह आज के समय में किया जा रहा है। यह स्थिति केवल भारत में नहीं बल्कि विदेशों में भी है। लोग संपर्क की दृष्टि से वहाँ इन साधनों का खूब उपयोग किया जाता है और ये सारे न्यूज़पेपर, टेलीविजन, रेडियो, अभी यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, सारा चीज़ का यूज जो है जनसंपर्क में किया जाता है। किसी भी क्षेत्र में बच्चों द्वारा अपने बचपन में दी गई सेवा को बाल मजदूरी कहते हैं। यहाँ पर एक जो है बहुत ही अच्छा जो लिखा हुआ है, किसी भी क्षेत्र में बच्चों द्वारा अपने बचपन में दी गई सेवा, मतलब क्या है, बहुत ही अच्छा जो है कि यहाँ पर परिभाषा दिया गया है। किसी बच्चों के द्वारा किसी भी क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में बच्चों द्वारा अपने बचपन में दी गई सेवा को बाल मजदूरी कहते हैं। मतलब कोई बच्चा है और वो यदि किसी भी क्षेत्र में जो है कि अपना सेवा कर रहा है या सेवा दे रहा है तो उसे क्या कहा जाएगा, बाल मजदूर, बाल मजदूरी उसे कहा जाता है। इसे गैर जिम्मेदार माता पिता की वजह से, मतलब ये जो होता है वो गैर जिम्मेदार माता पिता की वजह से का, या तो देखिए सबसे पहले जो है कि माता पिता को अपना जो है कि बच्चा से कोई लेना देना जैसा नहीं है, मान लीजिए जो कर रहा है कमा के ला रहा है तो हम खा रहे हैं, इस प्रकार की यदि भावनाएं हैं तो ये जो है कि गैर जिम्मेदार माता पिता के कारण से भी बढ़ता है, या कम लागत पर निवेश पर अपने फ़ायदे के बढ़ने। इसके साथ साथ जैसे देखिए माता पिता ये तो भी गैर जिम्मेदार तो बात चलिए अच्छी बात है, और इसके साथ साथ जो है कि गरीबी होती है, गरीबी के कारण से जो है कि माता पिता के गरीबी के कारण से जो है उतना कमा नहीं पाता है, जिसके कारण से बच्चे को जो है काम करना पड़ता है। इसके साथ साथ यदि घर में जो बीमारी है और बीमारी जो है कि बड़ा बड़ी बीमारी है, बड़ी बीमारी यदि है और यदि उसके घर में माता पिता दोनों खट के भी यदि आ रहे हैं और उसके बाद भी उसको पैसा नहीं हो रहा है तो बच्चा को मजबूरी में काम करना ही पड़ता है। मालिकों द्वारा ज़बरदस्ती बनाए गए दबाव की वजह से जीवन जीने के लिए ज़रूरी संसाधनों की कमी के चलते ये बच्चों द्वारा स्वतः किया जाता है। मतलब क्या है कि बच्चों को जो है कि उस गार्जियन के द्वारा जो है कि प्रताड़ित करने पर, बार बार बोलने पर या बार बार चेताने पर या बार बार डांटने पर वो जो है बच्चा जो निकल कर काम करने के लिए चल जाता है। इसका कारण मायने नहीं रखता है क्योंकि सभी कारकों की वजह से बच्चे बिना बचपन के अपना जीवन जीने के मजबूर होते हैं। मतलब क्या है, यदि बच्चा को आप जो है कि बड़े की तरह काम करवा रहे हैं तो उसका बचपन जो है एक प्रकार से उसका जो है छीन गया है, उसका बचपन उससे आप जो है छीन लिए हैं। बचपन के सभी जीवन में विशेष और सबसे खुशी का फल होता है। जो बचपन जो होता है, जीवन का सबसे खुशी का पल जो बचपन होता है, जिसमें बच्चे प्रकृति, प्रियजनों, अपने माता पिता से जीवन जीने का तरीका सीखते हैं। मतलब क्या, एक समय ऐसा होता है बचपन जिसमें जो है कि बचपन एक ऐसा समय होता है जब बच्चा जो है प्रकृति से, अपने माता पिता से, अपने परिजनों से, अपने रिश्तेदारों से, अपने घरों से, अपने समाज से, अपने अड़ोसी से, अपने पड़ोसी से, अड़ोसी पड़ोसी सबसे, अपने दोस्तों से, अपने बड़े बुजुर्गों से सीखने का जो है कि सबसे ज़्यादा अच्छा अवसर बचपन में मिलता है। और साथ में जो है कि इसके साथ साथ सबसे खुशनुमा पल जो है वो बचपन होता है, जिसमें प्रकृति, प्रियजनों, अपने माता पिता से जीवन जीने का तरीका सीखता है। सामाजिक, बौद्धिक, शारीरिक, देखिए यहाँ पर बात देखिए, सामाजिक विकास करेगा अपना, सामाजिक, बौद्धिक, शारीरिक और मानसिक सभी दृष्टिकोण से बाल मजदूरी यहाँ पर बताया जा रहा है, सामाजिक, बौद्धिक, शारीरिक और मानसिक सभी दृष्टिकोण से बाल मजदूरी बच्चों की वृद्धि और विकास में अवरोध का मतलब क्या है। यदि बच्चा बाल मजदूरी कर रहा है, बच्चा यदि बाल मजदूरी कर रहा है तो क्या हो रहा है, बाल मजदूरी करने से उसे जो है सामाजिक अवरोध हो रहा है, बौद्धिक, उसका बौद्धिक विकास नहीं हो पा रहा है, उसका शारीरिक विकास होने में जो है दिक्कत हो रहा है, उसका मानसिक विकास जो है होने में दिक्कत हो रहा है। क्यों दिक्कत हो रहा है? क्योंकि बच्चा जो है बाल मजदूरी कर रहा है, मतलब बच्चे से काम कर रहा है, वो जो है कि ना प्रकृति से मिल पा रहा है, ना अपना परिवार से मिल पा रहा है, ना अपना माता पिता के पास समय बिता पा रहा है, ना अपने समाज के पास समय बिता पा रहा है, किसी अपना अपने दोस्तों के पास समय बिता पा रहा है। जब किसी के पास जो समय नहीं बिता पा रहा है तो ना अपने माता पिता से सीख पा रहा है, ना अपने घर से सीख पा रहा है, ना अपना दादा दादी, नाना नानी, काका काकी, चाचा चाची उससे सीख पा रहा है, ना पड़ोसी अड़ोसी पड़ोसी से सीख पा रहा है, ना अपने दोस्तों से सीख पा रहा है, ना प्रकृति से सीख पा रहा है, किसी से जो वो जो है कि सीख नहीं पा रहा है। जब सीख नहीं पा रहा है तो क्या कर रहा है, वो बाल मजदूरी कर रहा है। जिस प्रकार से एक प्रौढ़ व्यवस्था वाले जो लोग होते हैं जो जाते हैं छः घंटा आठ घंटा जो है दिन भर काम करते हैं, उसी प्रकार एक बच्चा जो है कि आठ आठ घंटा दस दस घंटा काम करता है तो अपना बचपन के सारे इन सारे पलों को जो है कि भूल जाता है, या फिर जो उसको जो है कि करने का टाइम ही नहीं मिल पाता है। जब वो काम करके आता है तो उसे भी जो बड़ों की तरह नींद आती है, वो भी जो जाके सो जाता है। मतलब क्या एक बड़ों की तरह जो उसका जो व्यवहार हो जाता है और वो अपना बचपन जो है कि कहीं ना कहीं अवरोध कर लेता है और इससे जो उसका मानसिक, सामाजिक, बौद्धिक, नैतिक विकास नहीं होता है। किसका विकास नहीं होता है? एक बच्चे का जो बाल मजदूरी करता है। किस बच्चे का? जो बाल मजदूरी करता है। इसकी वजह से बच्चे बचपन के प्यारे लम्हों से दूर हो जाते हैं और इसके वजह से जो बच्चे जो प्यारे लम्हे जो है, बहुत अच्छे अच्छे लम्हे जो है उससे जो बच्चे दूर हो जाते हैं, जो हर एक के जीवन में सबसे यादगार और खुशनुमा पल होता है। मतलब हर एक व्यक्ति, मान लीजिए मेरा है, आप सुन रहे हैं, आपका है, हर लोग का जो बचपन जो है उसका कुछ यादगार पलें हैं। यादगार पल जो है ना आपका, मेरा, किसी का भी, तो ये यादगार पल एक बहुत ही ज़्यादा उसका इम्पोर्टेंट जो ज़िंदगी भर याद रहता है। लेकिन जो बच्चा बचपन में ही काम करने चल गया तो उसके पास क्या है, यादगार पलें रह पाएगी उसके? तो यही याद रहेगा कि हमने तो बचपन से ही काम करना जो है शुरू किया था।
जो हर एक के जीवन में सबसे यादगार और खुशनुमा पल होता है। ये जो है खुशनुमा और यादगार पल होता है, ये किसी बच्चे के नियमित स्कूल जाने की क्षमता को बाधित करता है, जो इन्हें सामाजिक रूप से देश का खतरनाक और नुकसानदायक नागरिक बनाता है। बाल मजदूरी को पूरी तरह से रोकने के लिए ढेरों नियम कानून बनाने के बावजूद भी ये गैर कानूनी कृत्य दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। भयंकर गरीबी, खराब स्कूली मौके की वजह से बहुत सारे विकासशील देशों के में बाल मजदूरी बेहद आम बात है। आम बात है मतलब ये जो भयंकर गरीबी के कारण से, ख़राब स्कूली मौके के कारण से, या फिर उसके जो है उस देश के कानून के कारण से, या उस व्यवस्था के कारण से जो है कि बाल मजदूरी जो है कि बहुत ज़्यादा जो है कुछ देशों में बढ़ी हुई आम है, है ना। वहाँ पर कहीं भी आराम से हो सकता है, बाल मजदूरी कोई भी रख लेता है, बाल मजदूरी करा लेता है। बाल मजदूरी की उच्च दर अभी 50% अधिक है, मतलब क्या उच्च दर देखा जाए तो 50% अधिक है, जिसमें 5 से 14 साल तक के बच्चे विकासशील देशों में काम करते हैं। जो विकासशील देश है, भारत भी एक विकासशील ही देश है, तो बहुत सारे विकासशील देश है और विकासशील देश में जो है 50% बच्चे जो है 5 से लेकर 14 साल के जो बच्चे वो काम करते हैं। कहाँ काम करते हैं? बाल मजदूरी करते हैं। बाल मजदूरी करते हैं मतलब वो क्या अपना छोड़ रहे हैं, मानसिक विकास नहीं हो पा रहा है, बौद्धिक विकास नहीं हो पा रहा है, नैतिक विकास नहीं हो पा रहा है, चारित्रिक विकास नहीं हो पा रहा है। इस प्रकार के जो विकास जो है नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि वो दिन भर जो है काम कर, काम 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 और काम में उसका मन लगा हुआ है, तो ना तो अपने माता पिता से मिल पा रहा है, ना वो अपना परिवार से मिल पा रहा है, ना अपना दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, काका काकी से मिल पा रहा है, ना वो अपने समाज से मिल पा रहा है, ना वो अपना प्रकृति से मिल पा रहा है, ना वो अपने दोस्तों के पास मिल पा रहा है, ना वह स्कूल जा पा रहा है। जब इस प्रकार के कोई भी कार्य जब नहीं कर पा रहा है तो उसका मानसिक, बौद्धिक, नैतिक विकास हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। शारीरिक विकास हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। रीजन क्या है? क्योंकि बच्चा जो है बाल मजदूरी कर रहा है। बाल मजदूरी करने के कारण से इन सारे विकास से वो जो वंचित रह जाता है और बचपन जो खुशनुमा पल होता है उस पल से भी जो है कि बच्चा जो है बाल मजदूरी के कारण से उस खुशनुमा पल को भी अपने जीवन में नहीं ला पाता है और वो जो है अपने जीवन भर में ऐसा कोई पल नहीं ला पाता है जिससे वो जो है कि भविष्य में जाके बोले कि मैं भी बचपन में ये करता था, वो करता था। मतलब ऐसे याद उसके रहेंगे कि मैं बचपन में जो है बचपन से ही काम करता था, बचपन से मेहनत किया हूँ और मेहनत करते करते जो है इतना मेहनत कर रहा हूँ। क्योंकि स्कूली शिक्षा नहीं मिल पाया तो उसे जो है सरकारी नौकरी भी नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट नौकरी भी नहीं मिल पाएगा, जो मिलेगा मजदूर ग्रेड का नौकरी मिलेगा जिसमें उसे खटना ज़्यादा पड़ेगा और पैसा जो उसको कम मिलेगा। जो ज़्यादातर जो ज़्यादातर ग्रामीण और अनियमित शहरी अर्थव्यवस्था में दिखाई देती है, जहां की अधिकतर बच्चे अपने दोस्तों के साथ खेलने और स्कूल भेजने के बजाय प्रमुखता से अपने माता-पिता के द्वारा कृषि कार्यों में लगाए गए हैं या कृषि कार्य करते हैं। जैसे देखिए बहुत सारे जो है कि बच्चे ऐसे होते हैं जो मतलब स्कूल ना जाकर अपने दोस्तों के साथ खेलने जाना जाकर वो कहाँ पर जा रहे हैं, वो जा रहे हैं किसी न किसी काम करने के लिए, अपने माता-पिता के साथ कोई ना कोई काम करने के लिए जा रहे हैं। तो ये जो था आपका क्या था, ये जो भूमिका बन रहा था, एक प्रकार से प्रस्तावना थी।
ये जो है कि हम लोग प्रस्तावना में इतना पढ़े। अब हम लोग जो है कि इसको जब पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद जब हम लोग समझेंगे तो क्या समझेंगे, ये चीज़ देखते हैं। तो इसको हम लोग पढ़ने के बाद हम लोग को क्या क्या मिलेगा, इसको हम लोग देखते हैं। उद्देश्य क्या है, इसको हम लोग पढ़ाने का क्या उद्देश्य है और हम लोग क्या सीखेंगे, हम लोग क्या सीखेंगे, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं। उद्देश्य, इसके इस इकाई में अध्ययन के उपरांत आप, मतलब इसका जब हम लोग अध्ययन करेंगे उसके बाद हम लोग श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों की परिभाषा तथा अर्थ समझने में समक्ष होंगे। मतलब जो हम लोग जो है श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों की परिभाषा तथा अर्थ समझने में हम लोग क्या होंगे, हम लोग समझ पाएंगे। बाल मजदूरी की श्रेणियाँ, बाल मजदूरी में बढ़ने के कारणों तथा भारत में बाल श्रम कानून की व्याख्या कर सकेंगे। हम लोग ये भी जो है कि बाल श्रम का व्याख्या कर सकते हैं, बाल श्रम की कितनी श्रेणियाँ हैं, उसको बाल मजदूरी के बढ़ने का कारण क्या है उसके बारे में हम लोग जो है कि समझ सकेंगे। और जब समझ नहीं है, जब समझ में आ गया तो हम लोग उसका जो है आराम से व्याख्या भी कर सकते हैं, बता भी सकते हैं, दूसरे को समझा भी सकते हैं कि बाल मजदूरी क्या है, बाल मजदूरी क्यों है, बाल मजदूरी क्यों बढ़ रहा है, इसके बारे में जब हम लोग पता करेगा तभी ना किसी को बताएंगे। तो यहाँ पर जो इस चैप्टर में हम लोग जो है बाल मजदूरी की श्रेणियाँ, मतलब कितने भागों में बाल मजदूरी को बांटा जा सकता है, बाल मजदूरी से क्या नुकसान हो रहे हैं उसके बारे में हम लोग वो बात करेंगे, बाल मजदूरी बढ़ने के कारण क्या है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, और बाल मजदूरी से हम लोग बाहर कैसे निकलेंगे उसके बारे में जो हम लोग बात करेंगे। तो ये जो है कि हम लोग वहाँ पर सीखने का मौका मिलेगा, कहाँ पर मिलेगा, जब हम लोग इस चैप्टर को पढ़ेंगे। अब हम लोग देखते हैं तीसरा जो हम लोग जो तीसरा जो हम लोग सीखने का जो मौका मिलेगा इस अध्याय को पढ़ने के बाद वो क्या है, बाल मजदूरी को देश और समाज के लिए एक अभिश्राप समझने के सक्षम हो गए। मतलब आप जब बाल मजदूरी के बारे में पढ़ेंगे तो आपको लगेगा ये जो है एक प्रकार से जो है श्राप है, मतलब एक प्रकार से ये जो है कि बच्चों के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। ये चीज़ को भी हम लोग समझेंगे आसानी के साथ, सरलतापूर्वक के साथ इस चैप्टर में हम लोग जो है कि समझेंगे, कोमलता के साथ हम लोग जो है कि यहाँ पर इस चीज़ को समझने वाले हैं। चौथा हम लोग क्या सीखेंगे, चौथा हम लोग सीखेंगे राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना के तहत शामिल नीति को समझने का प्रयास करेंगे। जो भारत सरकार जिसने जो है कानून बनाया है उसके कानूनों के बारे और उनके परियोजनाओं के बारे में हम लोग यहाँ पर इस अध्याय में जो है पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भारत में बाल श्रम के खिलाफ राष्ट्रीय कानून। अब हम लोग जो है बाल श्रम के खिलाफ जो राष्ट्रीय कानून है और नीतियाँ है उसको भी हम लोग समझेंगे। उसके बाद क्या है, बाल मजदूरी की समस्या, मतलब बाल मजदूरी की जो समस्या है उसके बारे में, शैक्षणिक संस्थाओं की भूमिका, मतलब जो विद्यालय, कॉलेज, स्कूल, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ हम लोग सातवां नंबर हम लोग यहाँ पर सीखेंगे अशिक्षा और श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों के संबंध में जान सकेंगे। मतलब इसके बाद हम लोग अशिक्षा के बारे में पढ़ेंगे, श्रमजीवी के बारे में पढ़ेंगे, घरेलू सहायक बच्चों के संबंध के बारे में जानेंगे। ये जो ये सारी बातें जो है हम लोग सात चीज़ जो है प्रमुखता के साथ इस अध्याय में जो है हम लोग सीखने वाले हैं। ये सारी बातों को हम लोग यहाँ पर सीखेंगे, समझेंगे और फिर जो है कि हम लोग चाहें तो इसको व्याख्या कर सकते हैं, दूसरे को बता सकते हैं, दूसरे को समझा सकते हैं, दूसरे को कह सकते हैं। इन सारे बातों को कहाँ से सीखेंगे, जब हम लोग इस अध्याय को पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे तो ये सारी बातें हम लोग को समझने का और सीखने का मौका मिलेगा। अब हम लोग जो है 1.3 देखिए क्या पढ़ना है, श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों की परिभाषा तथा अर्थ। हम लोग यहाँ पर श्रमजीवी घरेलू सहायक बच्चों की परिभाषा तथा अर्थ के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। बाल मजदूरी बच्चों से लिया जाने वाला काम है, मतलब बाल मजदूरी क्या है? बाल मजदूरी वह चीज़ है जो बच्चों के द्वारा लिया गया कार्य है। मतलब बाल मजदूरी वो चीज़ है जो किसी बच्चा को हम काम करवा रहे हैं, बस इतना ही है। जो किसी भी क्षेत्र में उसके मालिक द्वारा करवाया जाता है, जो किसी भी क्षेत्र में हो सकता है, और जो कौन करवा रहा है, उसका मालिक करवा रहा है। ये एक दबावपूर्ण व्यवहार होता है। बच्चा जो है कि उसको क्या पता काम क्या करना है, कौन सा काम नहीं करना है, क्या नहीं करना है या क्यों करना है, और ये सब बातों को नहीं, लेकिन उसे जो है कि लगाया जाता है काम में। तो कैसे लगाया जाता है? बच्चा के मन खेलने का कर रहा है, बच्चा का मन घूमने का कर रहा है, बच्चा का मन दौड़ने का कर रहा है, बच्चा का मन बात करने का मन कर रहा है, बच्चा का मन बहुत सारा चीज़ कर रहा है, लेकिन उसे जो है कि बच्चा का यह सारा चीज़ करने के बावजूद, सारा मन करने के बावजूद जो है उसके माता पिता, घर वाले या उसके अड़ोसी पड़ोसी, अड़ोसी पड़ोसी के देखे देख देखते हुए, जैसे अड़ोसी पड़ोसी का बच्चा जा रहा है काम करने के लिए, तो ये बताया जाएगा देखो आ, उसका जो बच्चा जा रहा है काम करने के लिए वो इतना पैसा कमा रहा है, तुम भी कमाओ। इस प्रकार की बातें को देखा जाए और दबाव के कारण से जो है वो जो है फैक्ट्री तक या फिर जहाँ मजदूरी करना वहाँ तक पहुँच जाता है। वहाँ तक पहुँचने के बाद जो है कि अपना जो है परिवार का दबाव तो खत्म हो जाता है, लेकिन वहाँ पर जाने के बाद जिस जगह पर वो काम करता है वहाँ का दबाव उसको जो है पड़ने लगता है। जिस पर, जिस जगह पर, जिस कारखाने में, जिस जगह में, जिस फैक्ट्री में, जिस होटल में जहाँ भी काम करता है तो वहाँ भी मालिक होता है और मालिक जो है दबाव बनाने लगता है। और जो है उसके एज के अनुसार देखा जाए तो एज के अनुसार से भी जो है कई गुना ज़्यादा जो है उसे काम लिया जाता है। उसके जो है कि शारीरिक विकास के अनुसार भी देखा जाए तो कई गुना अधिक कार्य जो है उसके मालिक के द्वारा करवाया जाता है। उसके शरीर के अनुसार से देखिए, स्वास्थ्य के अनुसार से देखिए, हेल्थ के अनुसार से देखिए, हर प्रकार से देखिए तो जब देखिएगा तो उसके बावजूद जो उसको जो है कि बहुत ज़्यादा मेहनत कराना पड़ता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। फिर वो घर आता है, घर आने के बाद जब ज़्यादा वो थका रहता है तो वो जो बेचारा बच्चा जो है सो जाता है। मतलब क्या, सुबह निकला, शाम को जो है वापस आया, फिर खाया पिया या फिर सो गया, लेकिन उसे जो है ना खेलने का मौका मिला, ना बात करने का मौका मिला, ना घूमने का मौका मिला, ना पढ़ने का मौका मिला। जब उसका खेलने का मौका नहीं मिला, पढ़ने का मौका नहीं मिला, दौड़ने का मौका नहीं मिला, उसको जो इस प्रकार जब मौका ही नहीं मिला तो अपना जो है कि माता पिता से कुछ नहीं सीख पाया, अपने अड़ोसी पड़ोसी से कुछ नहीं सीख पाया, अपने समाज से कुछ नहीं सीख पाया, अपने दोस्तों से कुछ नहीं सीख पाया, अपने विद्यालय से वो कुछ नहीं सीख पाया, तो उसका क्या होगा? उसका क्या होगा? उसका चारित्रिक विकास नहीं हो पाएगा, नैतिक विकास नहीं हो पाएगा, बौद्धिक विकास नहीं हो पाएगा, मानसिक विकास नहीं हो पाएगा, शारीरिक विकास नहीं हो पाएगा। ये सारे विकास जो है कि उस बच्चे का नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि वो जो बाल मजदूरी करता है, बाल मजदूरी कारण से वो इन सारे विकास से दूर हो जाएगा और फिर जो है वो बच्चे ही में, वो जब छोटा ही है लेकिन बड़े की तरह व्यवहार करने लगेगा। ये जो है कि मेन फैक्ट यहाँ पर बताया जा रहा है।
बाल मजदूरी बच्चों से लिया जाने वाला काम है जो किसी भी क्षेत्र में उसके मालिकों द्वारा कराया जाता है। ये एक दबावपूर्ण व्यवहार है जो अभिभावक या मालिकों द्वारा किया जाता है, या तो अभिभावक के द्वारा किया जा रहा है या तो मालिक के द्वारा किया जा रहा है। बचपन सभी बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है। जो बचपन जो है वो जो है बच, सब बच्चों का, जितना भी बच्चा है, जो भी बच्चा है, है ना, वो सब बच्चों का जो जन्मसिद्ध अधिकार है। क्या अधिकार है? बचपन सभी बच्चों का जो है जन्मसिद्ध अधिकार है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग का जो व्यवस्था है या विकासशील देशों में जो व्यवस्था है वो ऐसी व्यवस्था है जहाँ उसकी जनसंख्या जो अधिकतम गरीब होने के कारण से बचपन में ही उसे जो है कि काम करवा करवा के प्रौढ़ की तरह बरकरार करा के उसे प्रौढ़ व्यवस्था में पहुंचा देते हैं और उसका बचपन जो हम लोग छीन लेते हैं। मतलब एक विकासशील देश जहाँ पर बच्चे अभी भी काम करते हैं वो क्या कर रहे हैं, एक प्रकार से उसका बचपन छीना जा रहा है, उसका बचपन क्या जा रहा है, छीना जा रहा है। जो माता पिता के प्यार और देख रेख में सभी को मिलना चाहिए, मतलब ये बचपन जो है ना माता पिता के देख रेख और और देख रेख और प्यार से सबको मिलना चाहिए था। जो माता पिता के प्यार और देख रेख में मिलना चाहिए था, किसको मिलना चाहिए था ये प्यार, किसको मिलना चाहिए देख रेख, तो बच्चों को मिलना चाहिए था। क्या मिलना चाहिए था? बचपन मिलना चाहिए था। लेकिन क्या हो पा रहा है, नहीं मिल पा रहा है। ये गैर कानूनी कृत्य बच्चों को बड़ों की तरह जीने को मजबूर कर दिया था। अभी हम लोग बात कर रहे थे कि जब बच्चा को जब फैक्ट्री में भेज दिया तो बड़े की तरह काम कर रहा है, तो वो जो बड़े की तरह सोचने भी लगेगा, बड़े तरह का जो करने लगेगा, मतलब उसका बचपन जो हम लोग छीन के उसे जो है बचपन में ही उसे बड़ा कर देते हैं। माता पिता के प्यार और देखरेख में सभी को मिलना चाहिए। एक गैर कानूनी कृत्य बच्चों को बड़े बड़ों की तरह जीने पर मजबूर कर देते हैं, मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं उसे बड़ा बनाने का जो हम लोग मजबूर कर देते हैं। इसके कारण बच्चों के जीवन में कई सारी ज़रूरी चीज़ों की कमी हो जाती है। इसके कारण से जो है कि बच्चों में जो है कई सारी चीज़ों की कमी हो जाती है, जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, वही अब हम लोग को जो है कि यहाँ पर बताया जा रहा है। जैसे उचित शारीरिक विकास नहीं हो पाता है, वृद्धि और विकास नहीं हो पाता है, दिमाग का अनुयुक्त विकास नहीं हो पाता है, सामाजिक विकास नहीं हो पाता है, बौद्धिक रूप से विकास नहीं हो पा सकता है, और जो है वह साथ स्वास्थ्य में जो है कि उसका जो बिगड़ा हुआ रहता है, मतलब अस्वस्थ रहता है, इत्यादि बहुत सारे जो विकास जो है उसका नहीं हो पाता है। जैसे नैतिक विकास नहीं हो पाता है, जैसे शारीरिक विकास नहीं, नैतिक विकास नहीं, चरित्रिक विकास नहीं, और वो बच्चा जो है तनावपूर्ण भी जो है रहता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या है। इसकी वजह से बच्चे बचपन के प्यारे लम्हों से दूर हो जाते हैं। इसकी वजह से जो बच्चे जब बचपन को जो उसमें ही काम कर दिए तो उसके जो प्यारे लम्हे तभी आएंगे ना जब उसके दोस्त उसके साथ आएंगे, उसके दोस्त उसके साथ काम कर, उसके दोस्त उनके साथ जो है कि खेलेंगे कूदेंगे, उसके दोस्त उसके साथ पढ़ने के लिए जाएंगे, तब ना बचपन के प्यारे लम्हे आएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा हो नहीं पाता है। जो बच्चा जो है कि बाल मजदूरी करता है, जो हर एक के जीवन का सबसे यादगार और खुशनुमा पल होता है, ये जो है कि जीवन का सबसे यादगार और खुशनुमा पल होता है, क्या होता है? बचपन होता है। ये किसी बच्चे के नियमित स्कूल जाने की क्षमता को बाधित करता है। मतलब क्या है, किसी बच्चे को नियमित स्कूल जाने की क्षमता को बाधित कर देता है, जो उन्हें इन्हें सामाजिक रूप से देश का खतरनाक और नुकसानदायक नागरिक बनाता है। बाल मजदूरी को पूरी तरह से रोकने के लिए ढेरों नियम कानून बनाए जाने के बावजूद भी गैर कानूनी कृत दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। इसके बाद भी जो है कि गैर कानूनी कार्य जो है मतलब बहुत सारे कानून बना दिया गया है, बहुत सारा कानून बना दिया गया, लेकिन उसको पालन जो है कि नहीं करने वाला है। जब पालन ही नहीं हो पा रहा है कानून बना के कोई फ़ायदा नहीं। जब पालन किया जाए और कानून बनाया जाए तो फ़ायदा है। तो बहुत सारे लोग जो है कि कानून बनाने के बाद भी कार्य करने का रीज़न क्या है, गरीबी है। जब उसको खाने नहीं मिलेगा तो, तो कुछ तो करना ही चाहेगा। जब उसका परिवार उसके सामने घुटनों में आ जाएगा, उसका परिवार जब उसको जो है कि बीमार है, कोई घर में काम करने वाला नहीं है, कोई कोई कुछ करने वाला नहीं है, मतलब एक प्रकार से वही जो बच्चा ही बचा। किसी का ऐसा होता है जिसका पिता नहीं होता है, किसी का माता नहीं होता है, तो जिसका पिता नहीं होता है उसको तो बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, और जिसका माता नहीं होता उसको भी बहुत सारी समस्या का सामना करना पड़ता है, और वो मजबूरी में बच्चा जो है काम करता है। इसके बाद जो मजबूरी में काम करता है तो उसे कौन कौन सा काम जो है कि बचपन में ही करना करने लगता है या कर मजबूरी कारण से करता है। इसको यदि देखा जाए तो एक नंबर में जो रखा हुआ है वेश्यावृत्ति। वेश्यावृत्ति मतलब शारीरिक शोषण मतलब होने लगा बचपन में ही है, या उत्खनन। उत्खनन मतलब क्या है कि हम लोग जो है कि कहीं पर जो है जैसे कुआं कुआं खोदने का काम किए तो खोदने का काम किए तो उसको उत्खनन करेंगे, या तो फिर जो है कि हम लोग का आयरन और निकालने का काम किए, या फिर हम लोग कुछ भी निकालने के ज़मीन के अंदर से निकलता है उसको हम लोग खोद खोद के निकालें, उसे उत्खनन कहते हैं। उसे खनन या उत्खनन के नाम से जो है जाना जाता है। तो बच्चों क्या लगा दिया कि इसको भाई उखाड़ उखाड़ इसको उखाड़, तो उसको उखाड़ने में जो है कि लगा दिया गया, तो मतलब उत्खनन कर रहा है। उत्खनन मतलब क्या है, वो जो है वहाँ पर जो है मिट्टी को उखाड़ उखाड़ के फेंक रहा है, उसे उत्खनन कहा जाता है। कृषि, कृषि कृषि यहाँ पर देखा जाए तो कृषि है। कृषि के बाद आगे जब हम लोग बात करते हैं कृषि जो है, कृषि में क्या है, कृषि में कार्य क्या है, उसमें जो है कृषि में खेती किसानी, धान लगाना, धान लगाना या फिर गेहूँ लगाना, चावल लगाना, मक्का मक्का लगाना, बहुत सारे जो है कि बैगन लगाना, आलू लगाना, ये सारे कार्य भी जो है कि बच्चे को जो है इन्वॉल्व कर दिया जाता है, जिससे उसका जो है कि शारीरिक, बौद्धिक, मानसिक तनाव में चल जाता है, विकास नहीं हो पाता है। माता पिता के द्वारा व्यापार में मदद, मान लीजिए कोई माता पिता है जो दुकान चला रहा है तो उस दुकान में जो है कि बच्चे के द्वारा जो है उसको मदद लिया जा रहा है, तो वो माता पिता के व्यापार में भी मदद कर रहा है। कौन कर रहा है, उसका बच्चा कर रहा है। अपना स्वयं का लघु व्यवसाय, अब क्या अपना छोटा सा एक बच्चा और छोटा सा उसको जो है कि दे दिया दुकान की, इस दुकान को चलाने का जिम्मेदारी तुम्हारा है, अब इसको किस प्रकार चलाता है, किस तरह बढ़ाता है, ये तुम है। तो बच्चा जो है कि अब फिर जो है कि उस समय थोड़ा मोटिवेट रहता है, मोटिवेट होने के कारण से वो दुकान को चलाने लगता है। दुकान को चलाने चलाने वो चलाने में तो सीख जाता है, लेकिन उसके बचपन का जो है कि प्यार, वो लम्हे, वो प्रेम, वो स्नेह से दूर हो जाता है, वो अपने माता पिता से दूर हो जाता है, वो अपने परिवार से दूर हो जाता है, अपना दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची से दूर हो जाता है, समाज से दूर हो जाता है, लोगों से दूर हो जाता है, अपने दोस्तों से दूर हो जाता है, विद्यालय से दूर हो जाता है, मतलब अशिक्षा भी आया, सारा चीज़ जो है उसको जो है मिला और वो उसका जो है विकास में जो है कि अवरोध हो गया, मतलब उसके विकास को जो है रुक गया।
उसके बाद लम्हों दूर हो जाते हैं जो हर एक के जीवन में सबसे यादगार और खुशनुमा पल होता है। ये बच्चे, ये किसी भी बच्चे के नियमित स्कूल जाने की क्षमता को बाधित करता है, मतलब बाधित भी कर रहा है, जो इन्हें सामाजिक रूप से देश और खतरनाक और नुकसानदायक नागरिक बनाता है। बाल मजदूरी की पूरी तरह से रोकने के लिए ढेरों नियम कानून बनाने के बावजूद भी गैर कानूनी कृत्य दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। वेश्यावृत्ति या उत्खनन, कृषि, माता पिता, व्यापार में मदद करना, अपना स्वयं का लघु व्यवसाय, मतलब अभी जो हम लोग बात कर रहे थे लघु व्यवसाय मतलब छोटा सा दुकान खोल लिया, जैसे खाने पीने की चीज़ बेचना या अन्य छोटे मोटे काम हो सकते हैं। जैसे कुछ बच्चे पर्यटकों के गाइड के रूप में काम करते हैं, मतलब गाइड बताते हैं कि इधर क्या है, इधर क्या है, इधर क्या है, मतलब जब हम लोग कहीं जाते हैं तो गाइड की आवश्यकता पड़ती है तो रास्ते बताने का जो है काम करते हैं। कभी कभी उन्हें दुकान और रिश्तेदारें, जहाँ वे वेटर के रूप में, बहुत सारे ऐसे दुकान होते हैं जहाँ होटल होते हैं जहाँ पर वो जो बच्चे जो हैं वेटर के रूप में काम करते हैं, वहाँ साफ करने के लिए, परोसने के लिए, खाना परोसने के लिए जो है कार्य करते हैं, के काम में लगा दिया जाता। अन्य बच्चों से बलपूर्वक परिश्रम, साध्य और दोहराव वाले काम करते हैं। उसके बाद यदि देखा जाए तो अन्य बच्चों में बलपूर्वक परिश्रम वाला भी काम करता है, बहुत सारे जो परिश्रम करने वाला भी कार्य करते हैं। जैसे बक्से को बनाना, मतलब परिश्रम कार्य में क्या है, बक्सा बनाने का कार्य कौन कर रहा है, एक बच्चा कर रहा है। जूता पुलिस करने का कार्य कौन कर रहा है, एक बच्चा कर रहा है। स्टोर के उत्पादों को भंडार करना और साफ सफाई करना कौन कर रहा है, बच्चा कर रहा है। हालांकि कारखानाओं में हालांकि कारखानाओं और मिठाई की दुकान के अलावा अधिकांश बच्चे अपनी औपचारिक क्षेत्र में काम करते हैं। बहुत सारे जो है कि मिठाई के दुकान में, कारखाना में, गोदाम में काम करने के या खुद का काम करने के बाद भी जो है कुछ ऐसे काम करते हैं जो स्वतंत्र रूप से काम करते हैं। जैसे देखिए आप क्या क्या काम करते हैं अनौपचारिक रूप से जो है, अनौपचारिक रूप से कौन कौन से काम करते हैं। सड़कों पर आप कभी गए होंगे तो कितना, आप जब सड़क घूमे होंगे तो वहाँ पर देखे होंगे कई चीज़ों को बेचना, मतलब बे, बैलून बेच रहा है, है ना, या कुछ भी बेच रहा है, या पटाखे बेच रहा है, या फिर वो जो है कि बांसुरी बेच रहा है, या कुछ बेच रहा है, आपको जो है रोड में मिल जाएंगे, या नारियल बेच रहा है। ये जो बच्चे जो है कि रोड के साइड में बेचते हैं। पटाखों के कारखानों में, पटाखों के कारखानों में बच्चा काम करता है, वहाँ पर बारूद बनाने का काम करता है, बारूद को जो है बारूद से जो है पटाखे बनाने का काम करता है। मतलब बहुत ही खतरनाक कार्य जो है कि बच्चों के द्वारा किया जा रहा है। उसके बाद देखिए कृषि में काम करना या बच्चों घरेलू कार्य, घरों में छिप कर काम करना। अब क्या है कि जब कानूनी व्यवस्था है तो कानूनी व्यवस्था के कारण से बहुत सारे लोग इस बात को बोलते हैं कि नहीं ये इसको जो हम कोई बच्चा को काम में नहीं रखते हैं, लेकिन उसी के घर में देखिए तो आपको उसका घर में जो है कि वहाँ पर बच्चा दिखाई देता है और वो बच्चा जो है कौन सा काम कर रहा है, तो बच्चा काम कर रहा है, उसका घर का सारा काम कर दे रहा है, घरेलू काम कर दे रहा है। और वो जो है बच्चा जब भी वहाँ पुलिस आए या रेड हो तो उसमें क्या है कि बच्चा जो है कि छुप जाता है, क्या कि उसको भी काम की ज़रूरत है, काम नहीं करेगा तो उसका घर कैसे चलेगा, उसका पेट कैसे चलेगा। इसी कारण दोनों जो है इसको काम करवाने की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चा कम रेट में काम करता है, बहुत ज़्यादा काम करता है, उसमें जो है कि हर काम किया जा सकता है। लेकिन जो बड़ा हो, बड़ा जो होता है, बड़ा बड़ा होता है वो कुछ इस तरह काम नहीं करता है, उस काम में चोरी करता है, लेकिन बच्चा काम चोरी तो नहीं करता है।
ये कार्य सरकारी श्रम निरीक्षकों और मीडिया के जांच में पहुंच से दूर है। मतलब ये सारे चीज़ जो है ना मीडिया से और सरकारी श्रम के कार्य मतलब कि पुलिस वुलिस से भी जो है कि दूर है। और ये सभी काम सभी प्रकार के मौसम में तथा न्यूनतम वेतन में, मतलब क्या काम तो पूरा लो, पूरा काम लिया जा रहा है, मतलब जितना काम करवा सकते हैं काम करवाया जा रहा है, लेकिन यदि उसका वेतन देखा जाए, उसका पेमेंट देखा जाए, बच्चा को जो दिया जाता है बहुत ही कम, बहुत ही कम जो है कि पैसा दिया जाता है। सभी, सभी काम का सभी प्रकार के मौसम है, मतलब वो ठंडा रहे, गर्मी रहे, बरसात रहे, कुछ भी रहे, वो जो है कि काम कर रहा है। और कितना काम कर रहा है, बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, और उसके बदले उसको जो वेतन जो मिल रहा है बहुत कम मिल रहा है। न्यूनतम वेतन के लिए किया गया। यूनिसेफ के अनुसार दुनिया में लगभग 2.6 करोड़ बच्चे जिसकी आयु 2 से 17 साल के बीच है, मतलब 2 से स्टार्ट हो रहा है और 17 साल के बीच है, वे बाल श्रम में लिप्त हैं। वो जो है कि बाल श्रम में लिप्त हैं, मतलब अढ़ाई करोड़ लगभग जो बच्चे जो है आपका जो है कि यहाँ पर देखा जाए तो वो जो है कि कहाँ पर लिप्त है, मतलब कौन जगह लिप्त है जाए तो वो बाल मजदूरी कर रहे हैं। कितने से कितने एज के, 2 से 17 साल के, 2 से 17 साल के बच्चे जो है साढ़े अढ़ाई करोड़, है ना, अढ़ाई करोड़ बच्चे जो है, अढ़ाई करोड़ जो बच्चे हैं वो जो बाल मजदूरी कर रहे हैं। और क्या कौन से देश में, तो सारे जो भारत, भारत जैसे भारत से ऐसा नहीं सोचिए कि सिर्फ भारत में, मतलब जब यूनि किसका है भाई, देखिए हाँ यूनिसेफ के अनुसार जब बोला जा रहा है तो यूनिसेफ जब बोला जा रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो जो है कि विश्व का डाटा लेकर वो लगभग में यहाँ पर बताया जा रहा है कि अढ़ाई करोड़ बच्चे जो है 2 से 17 साल के बच्चे हैं जो यहाँ पर जो है कि बाल मजदूरी करने में या तो मजबूर है या उसको करना पड़ रहा है या दबाव में करना पड़ रहा है या जैसे करना पड़ रहा है, लेकिन वे जो है कर रहे हैं। वे बाल श्रम में लिप्त हैं, जबकि इसमें घरेलू श्रम शामिल नहीं है। इसमें देखा जाए तो बाल श्रम जैसे हम लोग वहाँ पर पढ़े घरेलू कार्य, लेकिन ये जो अढ़ाई करोड़ जो बच्चे हैं ये घरेलू काम नहीं कर रहे हैं, ये दूसरे दूसरे काम कर रहे हैं, विस्फोटक सामग्री में काम कर रहे हैं, बारूद के ठिकानों में काम कर रहे हैं या बहुत कठोर कठोर काम कर रहे हैं। सबसे व्यापक आविष्कार कर देने वाले बाल श्रम के रूप में जिनमें बच्चों का सैन्य उपयोग, बच्चों के सैन्य उपयोग तो साथ ही बाल वेश्यावृत्ति, मतलब क्या है कि सैन्य उपयोग के सामान बनाने के लिए, बारूद बना, बारूद के से पटाखा बनाने के लिए या उस प्रकार से जो काम किया जाता है। उससे भी सबसे खराब बात यहाँ पर है कि बच्चों को जो है 2 से 17 साल के बच्चों को जो वेश्यावृत्ति में शामिल कर दिया जाता है। वेश्यावृत्ति में जो शामिल करके जो उसको आ, मतलब उसका जीवन जो है एक प्रकार से देखा जाए तो बच्चों का जीवन जो है कि समाप्त करता है। किशोर का जो है कि एक प्रकार से बच्चे का जो बाल्य अवस्था तो छीना ही छीना, उसके जो है कि बचपन को छीना ही छीना, साथ में उसका जीवन को बेकार करने का, ख़राब करने का कार्य जो है यहाँ पर उसको वेश्यावृत्ति करवा कर उसका जीवन बर्बाद करने का भी कार्य कुछ लोग करते हैं। कम विवादास्पद और कुछ प्रतिबंधों के साथ कानूनी रूप से मान्य कुछ काम है, जैसे बाल अभिनेता और बाल गायक, साथ ही साथ स्कूल वर्ष सृजन कार्य के बाद का कार्य और अपन कोई व्यापार जो स्कूल के घंटों के बाद घंटों के बाद होने वाला काम आदि शामिल है। कुछ बच्चे और तेज़ होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो मतलब कि आपका जो है कि स्कूल भी पढ़ लिया और स्कूल पढ़ने के बाद जो है कि अपना जो है कि काम कर रहा है, तो वो भी जो बाल मजदूरी में आता है। मतलब क्या है कि वो स्कूल पढ़ने के बाद आया और फिर जो दुकान में लग गया या फैक्ट्री में चल गया या फिर ओवर टाइम के नाम पर जो है कोई काम करने लगा, कोई कठोर काम करने लगा, तो ये भी उसका जो बचपन को छीनने का काम करता है। उससे जो है कि उसका क्या क्या विकास नहीं होता है, शारीरिक विकास नहीं होता है, नैतिक विकास नहीं होता है, चरित्रिक विकास नहीं होता है, उसका जो है वो जो तनाव में रहता है। इस प्रकार की जो है कि बातें जो है कि उसके साथ होते रहती हैं। इसके बाद यहाँ पर हम लोग का एक सवाल है जिसे आप लोग करना है। यहाँ पर खाली जगह है, से तार पर उन सभी साधनों का अध्ययन एवं विश्लेषण से है जो एक साथ बहुत बड़ी जनसंख्या के साथ संचार के संबंध स्थापित करने में सहायक होती है। तो क्या है जनसंचार, वो हम लोग पढ़े थे। यहाँ तो जनसंचार है, जनसंचार हम लोग क्या करते हैं, जनसंचार जो है एक साथ में बड़े क्षेत्र में जो है कि एक साथ किया जा सकता है, जो हम लोग तीन पॉइंट पढ़े थे। अब हम लोग यहाँ पर 1.3.1 बाल श्रम या बाल मजदूरी, मतलब बाल श्रम या बाल मजदूरी के बारे में यहाँ पर हम लोग जानेंगे। बाल श्रम आमतौर पर मजदूरी के भुगतान के बिना या भुगतान के साथ बच्चों का शारीरिक कार्य कराना, मतलब क्या है, या तो बच्चों को जो है कि पैसा दिए बिना या पैसा नहीं दिए बिना, पैसा दिए बिना या पैसा देकर, पैसा दिए बिना या पैसा देकर देकर जो है बच्चों के द्वारा जो कार्य किया जाता है, बचपन में जो कार्य करवाया जाता है, बच्चों के द्वारा कार्य करवाया जाता है, उसे जो है क्या कहेंगे, बच्चों का जो है कि बाल श्रम आमतौर पर मजदूरी के भुगतान के बिना या भुगतान के साथ बच्चों का शारीरिक कार्य करना। मतलब बाल मजदूरी मतलब क्या है कि जो है कि या तो पैसा दे के या बिना पैसा का जो है कि काम कराया जाता है, उसे जो हम लोग बाल मजदूरी कर सकते हैं। बाल श्रम केवल भारत तक सीमित नहीं है। जैसे जो सोचिएगा कि भारत में ही जो है कि बाल श्रम सीमित है, तो ऐसा नहीं। भारत में जो है कि अब तो उतना दिखता नहीं है, अब नहीं दिखता, पहले दिखता था। एक वैश्विक घटना ये जो है कि पूरे विश्व की एक समस्या, बाल मजदूरी जो है भारत की ही समस्या नहीं है, पूरे विश्व की जो समस्या जो है इसको माना जाता है। जहाँ तक भारत का संबंध है, ये मुद्दा बहुत ही पेचीदा है, क्योंकि भारत में बच्चे पुराने समय से ही अपना माता पिता के साथ खेतों में और अन्य प्रारंभिक कार्यों में मदद करते हैं। मतलब क्या है कि भारत में यदि देखा जाए तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे जो है अपने माता पिता के साथ, यदि माता पिता लेके भी नहीं जाना चाहें तो भी जो है अपने खेतों में वो जाना चाहता है, काम करना चाहता है, लेकिन वो जो है कि वो जो काम करता है वो काम भी जो उस तरह से नहीं कर पाता है। लेकिन उसको भी आनंद आता है कि अपने खेतों में जाने में, अपने खेतों में घूमने में, अपने माता पिता के साथ घूमने में, माता पिता जो कार्य कर रहा है उस कार्य को करने में उसे मज़ा आता है। इसके कारण से बच्चे चल जाते हैं। मना करने के बावजूद भी जो है कि भारत के जो बच्चे जो अपने खेतों में जाते हैं, खेत में खेलना पसंद करते हैं, खेत में दौड़ना पसंद करते हैं। हम लोग भी जो है कि एक समय जो है खेत में जो है कि एक समय क्या अभी हम लोग भी, अभी भी हम लोग कितना पसंद है खेत को, जो हम लोग जाते हैं वहाँ घूमते हैं, वहाँ धान भी लगाते हैं, तो गेहूँ भी लगाते हैं, चना भी लगाते हैं, सारी चीज़ लगाते हैं और आनंद भी जो है कि बहुत आता है। तो ये भारत की एक अलग बात है।
इससे ही संबंधित अन्य अवधारणा जिसकी इस समय व्याख्या करने की जरूरत है वो है बंधुआ मजदूरी। बंधुआ मजदूरी मतलब आपको पूरा काम करवा लिए, जितना काम करवाना था सब करवा लिए, और जब पैसा देने की बात आई तो पैसा जो है कि हम नहीं दिए, उसे जो है क्या कहलाएगा, बंधुआ मजदूरी के नाम कहलाती है। आ, बंधुआ मजदूरी जो शोषण का सबसे सामान्य रूप है, मतलब सबसे ज़्यादा यदि कहीं पर शोषण किया जाता है तो वो जो है कि बंधुआ मजदूरी। बंधुआ मजदूरी में आपको रखेगा, वहीं काम करवाएगा, वहीं पर आपको थोड़ा सा खाना दे देगा, उसके बाद आपको कोई पैसा नहीं देगा, दिन भर आपको खटाएगा, पूरा मेहनत करवाएगा, और मेहनत करने के बाद यदि आप जानवर की तरह मेहनत कराएगा, नहीं करिएगा तो मार होगा, मारपीट किया जाता है, शारीरिक शोषण किया जाता है, मानसिक शोषण किया जाता है, बौद्धिक शोषण किया जाता है, ये सारी शोषण भी किया जाता है। तो ये सारा चीज़ जो बंधुआ मजदूरी एक जो है कि बहुत बड़ा चीज़ है। तो बंधुआ मजदूरी जो शोषण का सबसे सामान्य रूप है। बंधुआ मजदूरी का अर्थ है माता पिता द्वारा अत्यधिक ब्याज की दरों की अदायगी। मतलब क्या माता पिता कभी इतिहास काल में कभी जो है कि वो कर्ज लिया था, उस कर की ब्याज देने के लिए जो है अपने बच्चों को जो है कि कहाँ भेज देता है, आ, किसी के पास, जिसके पास उसी के पास जिसको जिसने जहाँ पर जो उसके माता पिता कर्ज लिए, उसके बाद उसको जानवर की तरह खटाता है, मेहनत करवाता है, पूरा जो है कि करवाता है, और पैसा के नाम पर एक कौड़ी भी नहीं दिया जाता है। कर्ज के भुगतान के लिए बच्चों के मजदूरों के रूप में कार्य करने के लिए मजबूर करता है। और उसके बाद कर्ज के भुगतान मतलब ब्याज वापस लेने के लिए कहता है कि तुम लोग जो है कि एकदम मेहनत करो, दिल खोल के मेहनत करो, एकदम लात जूता मार के उसको जो मेहनत कराया जाता है, पूरा स्पीड के मेहनत करवाया जाता है, नहीं करने पर उसको बहुत मारता है, और उसके उसी को बंधुआ मजदूरी के नाम से भी जाना जाता है। बंधुआ मजदूरी की अवधारणा से ही जुड़ी अवधारणा शहरी बाल मजदूरी अवधारणा है, जहाँ मजदूर गली के बच्चे होते हैं। मतलब क्या आप शहर में देखते होंगे बहुत छोटे छोटे बच्चे वहाँ काम करने आते हैं, तो कहाँ से आते हैं वो बच्चे? तो वो जो है कहीं ना कहीं ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे होते हैं जिसको जो है पैसे की आवश्यकता होती है, उसके घर को जो पैसे की आवश्यकता होती है, और जब पैसे की आवश्यकता होती है तो काम करेगा ही, और जब काम करेगा तभी उसको पैसा आता है, तब उसका घर चलता है। तो ये भी एक समस्या है, लेकिन उसका उसके बावजूद भी होता है तो उसका बचपन छीना जा रहा है, उसका बचपन दूर होता जा रहा है, उसका बचपन उसके दूर होता जा रहा है। तो मतलब क्या है, उससे जो उसका बचपन दूर हो जाएगा तो मतलब उसका शारीरिक विकास दूर हो जाएगा, उसका मानसिक विकास दूर हो जाएगा, उसका बौद्धिक विकास दूर हो जाएगा, उसका नैतिक विकास दूर हो जाएगा, उसका स्वास्थ्य जो है कि लाभकारी नहीं होगा, उसका अस्वस्थ रहेगा, वो जो तनाव में रहेगा, वो जो है समस्याओं में से घिरा रहेगा। इस प्रकार की बातें जो है यहाँ पर हम लोग को जो है कि समझने का मौका मिलता है। लेकिन बच्चे जो है, बच्चे जो है वो गाँव के जाते हैं, काम करते हैं, और उसके बाद भी कभी-कभी उसको जो है कि वो उतनी तनख्वाह जो मतलब एक दिन का जो काम करते हैं वो पैसा भी नहीं देता। तो ये भी एक समस्या ही है, है ना। बाल मजदूरी भी किया, समस्या भी, समस्या मतलब अपना समाधान करने के लिए उसको जो है कि सही रेट भी नहीं मिल पाता है, जितना पैसा मिलना चाहिए उतना पैसा मिल भी नहीं पाता है, और अत्यधिक उसको खटाया भी गया था।
तो ये सारी बातों को हम लोग और आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हुए हम लोग कल इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, है ना, कि बाल मजदूरी में और क्या घटा है, बाल मजदूरी में और क्या नुकसान है, बाल मजदूरी में क्या क्या परेशानी हो रहा है, बाल मजदूरी आदमी क्यों करता है, बाल मजदूरी, इसके बारे में हम लोग जो है कि अब कल पढ़ेंगे। यदि आपको चैप्टर अच्छा लगा हो सुनने में, पढ़ने में, तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। उससे पहले यहाँ पर हम लोग एक अभ्यास का प्रश्न कर सकते हैं, तो दो नंबर का प्रश्न भी कर लेते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। बाल श्रम आमतौर पर मजदूरी के भुगतान के बिना या भुगतान के साथ बच्चों से कार्य, खाली जगह कार्य कराना है। वहाँ पर हम लोग जो है अभी कुछ देर पहले पढ़े थे, यदि हम लोग नीचे करके देखते हैं तो यहाँ पर जो है यहाँ मिल जाएगा, बाल श्रम आमतौर पर मजदूरी के भुगतान के बिना या भुगतान के साथ बच्चों से शारीरिक, है ना, यहाँ पर क्या है, शारीरिक कार्य कराना है। मतलब शारीरिक यहाँ पर क्या छूट रहा था, तो खाली जगह जो भर गया, तो क्या भर गया, बाल श्रम आमतौर पर मजदूरी के भुगतान के बिना या भुगतान के साथ बच्चों से शारीरिक कार्य कराना है। क्या कराना है, शारीरिक कार्य कराना है। तो यहाँ पर हम लोग ये दो नंबर का जो सवाल भी कर लिए। अब आपको यदि ये चैनल अच्छा लगा ये वीडियो तो इस चैनल को देखिए, कहीं लाल लाल दिख रहा होगा, उसको जो है सादा कर दीजिए, मतलब सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बाद आप जो है कि लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए वीडियो अच्छा लगा तो। और इसके बाद आप जो है कल फिर आइए, कल जुड़िए, इसमें हम लोग आगे चर्चा करेंगे। अभी बाल मजदूरी के बारे में हम लोग शुरुआत किए हैं, धीरे धीरे पढ़ेंगे तो समझ भी आएगा, एक ही दिन सब पढ़ लेंगे तो समझ नहीं आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप लोगों का। इसी तरह वीडियो देखते रहिए और आप जो इस वीडियो को जो है कि दूसरे को शेयर भी करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जो बीएड में एडमिशन लिए हैं उन लोग जो है फर्स्ट सेमेस्टर में जो है उसको शेयर करें। इससे क्या होगा, शेयर करने से, शेयर करने से मेरा जो है कि चैनल में ग्रोथ बढ़ेगा और आपका वीडियो जो है कि हमको बनाने में सही बात बताते हैं, है ना। वीडियो का ग्रोथ जैसे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेगा तो वीडियो का ग्रोथ जो है कि बढ़ेगा, चैनल का ग्रोथ जो होगा, और जब ग्रोथ होगा तो हमको कुछ फ़ायदा होगा भविष्य में, और जब हमको जब फ़ायदा होगा तो हम क्या करेंगे, हम और बनाएंगे वीडियो। जब आ, क्या बात, अर्थशास्त्र में ही कहा जाता है, इकोनॉमिक्स में, जहाँ फ़ायदा है उधर ही दौड़ रहा आदमी, तो हमको भी यहाँ यदि फ़ायदा मिला तो इस प्रकार का वीडियो आपको और मिलेगा, और बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलेगा, और अच्छा एडिटिंग के साथ मिलेगा। अभी तो कोई एडिटिंग नहीं है, आपको सिर्फ जो है कि पढ़ाई से रिलेटेड है, है ना। तो इसमें जो ज़्यादा एडिटिंग नहीं, ज़्यादा कुछ स्टाइल वस्टाइल नहीं है, आराम से आप लोग इसको पढ़िए सुनिए। इसको आप हेडफोन लगा के सुन सकते हैं, बिना हेडफोन का सुन सकते हैं, क्या कि ये तो उस प्रकार से जो है कि चीज़ नहीं है, जो गाली गलौज वाली चीज़ नहीं है जो आप कहीं हेडफोन लगा के सुनिएगा, ये पढ़ाई की चीज़ है। आप यदि नहीं भी पढ़ते हैं, आप जो बीएड नहीं भी कर रहे हैं तो भी आप इसे सुन सकते हैं, क्योंकि ये अब बच्चों के बारे में बात हो रहा है, आपको जो है पढ़ने ना पढ़ने वाली बात नहीं हो रहा है, ये बच्चों की समस्याओं के बारे में बात हो रहा है, बच्चों से रिलेटेड बात हो रहा है, बच्चे के विकास कैसे हो सकता है, बच्चे के विकास कैसे नहीं हो सकता, बच्चे को क्या करना चाहिए, बच्चे को क्या नहीं करना चाहिए, इन बातों को जो इस अध्याय में सिखाया जा रहा है, इस किताब में सिखाया जा रहा है, बीएड के चीज़ों में सिखाया जा रहा है, बीएड के जो है, बीएड के जो मतलब जो सिलेबस है उसमें सिखाया जाता है। तो आप यदि पढ़ते हैं तो भी पढ़िए, नहीं पढ़ते हैं तो भी पढ़िए, यदि आप एडमिशन लिए हैं तो भी पढ़िए, एडमिशन नहीं लिए तो भी पढ़िए। इससे आपको जो है कि मानसिक बौद्धिक जो है फ़ायदा होगा। इसको आप जो है कि दूसरे को सुना सकते हैं, दूसरे को बता सकते हैं, दूसरे को समझा सकते हैं कि देखो बाल मजदूरी क्यों नहीं करना चाहिए, देखो बाल मजदूरी करने से क्या होता है, देखो बाल मजदूरी की समस्या क्या है, देखो बाल मजदूरी बाल मजदूरी करता क्यों है, बालक एक बाल मजदूरी करता क्यों, उसके कौन उसको दबाव बनाता है, कौन उसको जो वहाँ पर काम लगाता है, कौन उसको वहाँ पर भेजता है। इन बातें को आप यहाँ पर सीखेंगे। तो इसमें जो आप पढ़िए, है ना, इसको सुनिए, सुन सकते हैं, सुनने के बाद समझिए और समझने के बाद इसमें जो है आप लोग कार्य करिए। कार्य इतना ही, थोड़ा सा वीडियो के लिए इतना ही कार्य करें, एक ही कार्य है आपके पास, है ना, एक है। पहला है कि आपको चैनल को जो है कि सब्सक्राइब को जो सब्सक्राइब कर देना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। दूसरा लाइक का बटन है उसे लाइक कर देना है। उसके बाद कमेंट करने का मन करे तो कमेंट कर देना है। कमेंट के साथ जब कमेंट करने का मन कर गया तो उसके बाद जो है कि यदि आपके मित्रगण हैं, दोस्तगण हैं, परिवार के सदस्य हैं या फिर बड़े बुजुर्ग हैं जो छोटे हैं, उसको जो है उस वीडियो को शेयर कर देना है, क्योंकि बड़े बुजुर्गों को भी ये जानेंगे तो अच्छी बात है, छोटे लोग भी जानेंगे तो अच्छी बात है, क्योंकि ये गलत तो बातें नहीं है। एक बच्चा के बारे में बात हो रहा है, क्या अच्छाई है क्या बुराई है उसके बारे में बात हो रहा है। तो ये जो है कोई भी सुन सकता है, कोई भी जो पढ़ता है वो भी सुने, जो ना पढ़ता वो भी सुने, जो एडमिशन लिया वो भी सुने, जो बीएड कर रहा है वो भी सुने, जो बीएड नहीं कर रहा है वो भी सुने और समझे, समझे समस्याएं क्या है उसे समझे। जब तक समस्या को हम लोग समझेंगे नहीं तब तक समस्या हल नहीं होगा। जब तक हम लोग समस्या को नहीं देखेंगे, जब तक हम लोग समस्या को नहीं सुनेंगे, जब तक हम लोग समस्या को समझेंगे नहीं, तब तक हम लोग समस्या का समाधान कैसे करेंगे। कोई अकेला व्यक्ति समस्या का समाधान नहीं कर सकता है, इसलिए आप सुनिएगा तो आप अकेले सुनिएगा तो समाधान थोड़ी ना होगा। आप दोस्तों को भेजिए, अपने परिवार व सदस्यों को सुनाइए, सबको सुनाइए, सबको दिखाइए, तब जाकर सब, सब लोग को समस्या पता चलेगा कि वास्तविक समस्या क्या है और इस समस्या से निकलना कैसा है। इन बातों को उसको पता चलेगा। जब पता चलेगा तो फिर इन समस्या का समाधान करने का कार्य करेगा। सारे लोग जब मिल के हम लोग काम करेंगे तो भारत और विदेशों कहीं भी जो है बाल मजदूरी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो आज का अध्याय यहीं पर जो है समाप्त होता है। कल हम लोग यहाँ से आगे पढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।